नमस्कार, मैं हूं प्रशस्ति तिवारी। KKD news में आपका स्वागत है। गौर फरमाते हैं कुछ खास खबरों की ओर। खबर बेतिया से है, जहां भारत नेपाल सीमा पर स्थित बलथर थाना क्षेत्र का भवरी गांव उस वक्त रण क्षेत्र में तब्दील हो गया जब दो पट्टीदारों के बीच की लड़ाई दो समुदायों के बीच झड़प में तब्दील हो गई और देखते ही देखते दोनों तरफ से जमकर रोड़ेबाजी होने लगी, जिसमें कई लोगों को गंभीर चोटें आई हैं, जबकि मारपीट में तीन लोग गंभीर रूप से घायल भी हो गए हैं, जिन्हें इलाज के लिए जी एम सी एच में भर्ती कराया गया है। गांव में तनावपूर्ण स्थिति को देखकर थाना की पुलिस को बुलाया गया है और पूरा गांव पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है।
दुआर पर बैठल रहनी त छुरा लेले रहल सब, बंदूक लेले रहल, आके गाँथत रहल सब। पहले लमर में अखिलेश मरले बाड़न, तब सर सरदूर आलम मरले बाड़न, तब लहवर मरले बाड़न।
काहे ला मरले रहे? विवाद रहे का पहले से कोई?
ना, वो लोग से झगड़ा नहीं है। हमार बहिन खड़ा होके हमार जान मरवावत रहली है।
मम्मी और मेरे पापा यहीं पे थे। हम लोग उधर खेत में हरामा चला रहे थे, तो आए लोग उधर का लोग भी लोग पूरा मुसलमान लोग लोग आए और हमारे मम्मी को मारे। देखिए वहाँ पर नाच के चिन्ह ईटा का वहाँ पे है चिन्ह और मार उर सर तलवार से फाड़ दिया लोग। उप मुखिया बंदूक और तलवार लेकर आया था यहाँ पे मारने के लिए।
आयल हलो लागल हलो आके मारे पीटे हमनी के सब घर दुआर अजय प्रसाद, रमेश प्रसाद, प्रेम रईस पर गद्दी ये सब लोग।
काहे मारने लगे हो?
हमनी के मुर्गी चल के दुआर पर वही चल।
घटना का कैसे पता
वहीं अगली खबर bihar के भागलपुर से है, जहां जिले के रंजीतपुर पंचायत के महंत स्थान के पास एक युवक का संदिग्ध अवस्था में शव मिला। मृतक युवक की पहचान कर ली गई है। बता दें कि मृतक के मुंह में मिट्टी भरी हुई थी। वहीं अब पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। पूरा मामला भागलपुर जिले के सबौर थाना क्षेत्र का बताया जा रहा है।
घटना का कैसे पता चला आप लोगों को?
यहाँ से ग्रामीण सब पर पैखाना करने के लिए जेंट्स लेडीज सब आया तो उस उन्होंने लाश देखा। इसके बाद हमको
मृतक का क्या नाम है?
कराते नहीं
कुंदन।
कुंदन कुमार नाम है, विनोदी मंडल है।
उनके पिता का नाम? कैसा शक लग रहा है आपको?
शक लग रहा है कि इसका मर्डर हुआ है।
इधर से कोई लेडीज फेडीज आया होगा दिशा मैदान करने के लिए, इसी ने हल्ला किया तो वहाँ सुनील ठाकुर ने हमको फ़ोन किया।
हम फोन पर हम लोग आए तो देखते हैं तो हम ही का है।
मृतक का क्या नाम है?
मृतक का नाम है कुंदन।
खबर bihar के भागलपुर से है, जहां देर रात दो पक्षों में जमकर कई राउंड गोलियां चली। गोलियों की तड़तड़ाहट से इलाके में दहशत फैल गई। इस गोलीबारी में एक शख्स घायल भी हो गया है। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायल को नजदीकी अस्पताल में भर्ती करा दिया है। बताया जा रहा है कि दियारा इलाके में कुछ कुख्यात जेल से छूट कर आए थे और किसी बात को लेकर गोलीबारी कर रहे थे। पूरा मामला चौगछिया के खरीक थाना क्षेत्र का बताया जा रहा है। वहीं खबर भागलपुर से है, जहां सुल्तानगंज के घोरघट खगड़िया हॉल्ट के समीप दो मोटरसाइकिल पर सवार छह अपराधियों ने हथियार के बल पर एक प्राइवेट बैंक कर्मी से लाखों रुपए छीनकर उसके सीने पर गोली मार दी और वह युवक फरार हो गया। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर घटना की जानकारी लेते हुए घायल युवक को इलाज के लिए अस्पताल रेफर कर दिया है। इस घटना को लेकर स्थानीय पुलिस प्रशासन घटना की छानबीन करते हुए अपराधियों की पहचान में जुट गई है।
में ये कलेक्शन करके आ रहे थे, ठीक है, और रास्ते में छह अज्ञात लोगों ने इनको रोका और इनसे जो है एक लाख बीस हजार चार सौ बीस रुपया के आसपास का अमाउंट इनसे छीनने के क्रम में इनको गोली मार दिया गया, ठीक है। इसके मेरे तीन स्टाफ भी थे जो इनके अगल बगल ही थे, बट इनसे थोड़े डिस्टेंस पे थे और ये आगे थे। इनका बैग छीनने के क्रम में झड़प हुआ, जिसकी वजह से ये गोली इनको मार दिया गया।
जन माइक्रो फाइनेंस का ये स्टाफ है, ये खड़िया पिपरा हॉल से पैसा कलेक्शन करके ग्राहकों से आ रहे थे। तीन स्टाफ थे, तीनों मिल के आ रहे थे। इसे छह अज्ञात आदमी मोटरसाइकिल से, दो मोटरसाइकिल पे सवार थे, इसको घेर के पैसा छीन लिए और गला में गोली मार दिए।
कितना पैसा का छिनतई हुआ है?
एक लाख बीस हजार चार सौ इक्कीस रुपया।
छिनतई हुआ है।
जी।
ये क्या नाम है इनका जो?
मुकेश कुमार।
कहाँ के रहने वाले हैं?
ये ऊपर खगड़िया के रहने वाले हैं, खगड़िया डिस्ट्रिक्ट के।
खगड़िया। और कहाँ पे ये घटना घटी है?
ये घटना घटी है।
खबर bihar के भागलपुर से है, जहां भागलपुर के हबीबपुर भतवाबाड़ी में मिलादुन्नबी कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। दमड़िया शाह कमेटी के बैनर तले आयोजित कार्यक्रम में देश के नामचीन उलेमाओं ने शिरकत की। इस दौरान लोगों ने देश में अमन चैन की दुआ भी मांगी। देर रात तक चली महफिल का संचालन हाफिज इमरान रजा भागलपुरी ने किया। खबर bihar के समस्तीपुर से है। वहां वारिसनगर थाना क्षेत्र के किशनपुर स्टेशन पर ट्रेन से गिरकर कोचिंग पढ़ने जा रही छात्रा की दर्दनाक मौत हो गई। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची जी आर पी पुलिस व वारिसनगर थाना की पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर इसकी सूचना परिजनों तक पहुंचाई। घटना की सूचना मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया। घटना पर दुख व्यक्त करते हुए जिला पार्षद ने मृतक के परिवार में एक व्यक्ति को नौकरी व मुआवजा की मांग की है।
रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे।